हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, सबागा था आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल, ग्रेट वैल विद अतुल में, मैं हूँ आपका दोस्त, अतुल गोहल, आज हम डिस्कस करेंगे फुचर डिटेल के बारे में, टोपिक थोड़ा सा लंबा हो सकता है, वीडियो जरूरी है कि इस डिल से किसको फाइदा है, एलाइंस ग्रूप को फाइदा है, या एमेजन को फाइदा है, या फिर फ्यूचर ग्रूप को फाइदा है, या फिर शेर होल्डर्स को फाइदा है, तो किसको फाइदा है, हमें किसके शेर खरिजने चाहिए, फ्यूचर इंटर सेविक का, एमेजोन का, एलाइंस, फ्यूचर, स्प्रीम कोर्ट, दिल्ली कोर्ट, तो इन सब को डिस्कस करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो थोड़ा सा पेसंस से वीडियो को देखना ताकि हम इसे थोड़ा सा डिटेल में जा सकें, फ्यूचर डिटेल क्या है, कैसे बना, क्या इसके इशू जाए, क्यों इनको बेचना पड़ा, तो ये सब टोपिक्स हम दिले-दिले इस वीडियो में कवर करेंगे, ताकि आपको डिटेल में पता चले कि हमें फ्यूचर में क्या करना है, एक्ट्वल में हमें क्या करना चाहिए, तो स्टार्ट करते हैं एटलिस्ट वो लोग तो जानते ही है, हेड क्वार्टर जो है, इसका मुंबई महरास्ट्रा में है, जो एक कंपनी स्टार्ट हुई थी, जो फ्यूचर ग्रूप, वो 2013 में 7 अगो स्टार्ट हुई है, जो इसके इंप्लोईज है, 71,000 प्लस इसके इंप्लोईज है, तो कौन कौन से फिल्ड में काम करती है, कंपनी इज नौन फार हैविंग सिगनीफिकेंट प्रोमिनेंस इन इंडियन रिटेल और फैशन सेक्टर्स, विद पॉपलर सुपर मार्केट चेन लाइक, आपने बिग बजार भी सुना है, फूड बजार सुना है, लाइस्टाइल स्टोर् हैं, ग्रूप अलसो है जे नोटेबल प्रेजंस इन इंडिकरेटिट फूड एंड फमसी मैनुसेक्ट्रिंग स्टोर्ज फूटर रिटेल लिंटेड एंड फूचर लाइस्टाइल यह दोनों ही नसी बीसी पे लिस्टिड है, इसके लाब आपने एफ बीबी सुना होगा, फूड बजार सुना होगा, फूड हाल, हॉम टाउन, सब रिनाउंड जो कंपनीज हैं, इनके पास हैं, इसके लाबा एफमसी में टेस्टी बाइट, फ्रेश और प्योर, क्लीन मेट, एकता प्रीमियम हार्वेस्ट, यह सब आपने ब्रेंड सुने होंगे इनके, तो नीचे देखते हैं कि इनकी हिस्टरी क्या है, जैसे आपने देखा, जैसे अभी रिलाइन्स और फ्यूचर ग्रूप की जो डील हुई है, किस वज़े से डील हुई है, क्योंकि काफी टाइम से जो डेट का बर्डन था, फ्यूचर ग्रूप के उपर बहुत ज़ादा था, और यह जो यह स्लम डील हुई है, स्लम डील में क्या होता है, कि कोई वैलूशन नहीं लगाए जाते है, एक लंसम डील होती है, उसके अकोडिंग यह लंसम डील जो है, रिलाइन्स के साथ की गई है, इस से पहले भी ही जो है, आप देखेंगे मई 2012 में, फ्यूचर ग्रूप अनौ प्यूचर ग्रूप के पास था, जो कि इन्होंने 8,000 क्रोड का जो इनका डेट था, उसको रिड्यूस करने के लिए काफी पहले, चलता हुँ अपना ब्रैंड अदित्य विर्ला ग्रूप को सेल आउट कर दिया था, उसका 50.1 प्यूचर ग्रूप को सेल कर दिया था, उसके बात जो स्टेक सेल हुआ था, उसे एक नई कंपनी जो बनी थी, पैंटालून रिटेल को लेटर जो नाम दिया गया था, अदर्स जो इनके पास स्टेक बचा था, उसे फ्यूचर वैल्यू रिटेल चेन और रिनेम्ड फ्यूचर रिटेल लिम्टेड जो आप जानते हो, य एक एग्रिमेंट हुआ है, जिसके अंदर इसका जो रिटेल का बिजनस है, वेर हाउस बिजनस है, लोजिस्टिक्स है और होल सेल का बिजनस है, वो सारा का सारा एल्लाइन्स रिटेल को बेचा जा रहा है, तो इस टेक ओवरी जैट टू भी अप्रूवड वाइस सेबी, से जाओ मैं, तो रिटेल, फ्यूचर रिटेल लिम्टेड, फ्यूचर लाइफ स्टाइल, फैशन लिम्टेड, फ्यूचर कियूमर लिम्टेड, फ्यूचर इंटरपाइज लिम्टेड, स्वास्ति स्टीफन शॉप एंड फूड हाल, यह जो कंपनी है, यह सारी की सारी रिटे यहाँ दिखेंगे लाइफ इन्शुरैंस का इसे दिखिए लाइफ इन्शुरेंस बिजन्स बत्राइब ढूंड हुए इन्व पधिकल्व Party शुर्ड शमरा इसकी बत्रामफ है कि वह ग्रोथ नहीं हो पा रही थी और कोविड-19 की वज़े से जो बिलकुल ही इनकी जो बैकबोन है वो टूटी है उसके बाद इनको इमिडेटली डेक्ट रेड्यूस करने के लिए यह जो है एग्रिमेंट्स करने पड़े हैं तो फ्यूचर रिटेल के अंडर कौन-कौन सा आता है फ्यूचर रिटेल निम्टेड में आप देखेंगे होम टाइंग होम टाउन फ्यूचर रिटेलर फूर्नीचर रिटेलर कौरियो फूड बजार फैशन एट बिग बजार यानि एक बीबी अधार होलसेल इजॉन फूड हाल इजी डे बिग बजार निगरिस हाईपर सिटी जे सब इसके अंडर आते हैं तो आप देखेंगे ब्रैंड्स काफी है इनके नीचे तक ब्रैंड्स हैं अब आप देखेंगे कि जो डिस्पीट हुआ है फ्यूचर और लाइंस ग्रूप के उपर वो क्या डिस्पीट हुआ है कि एमजोन ने जो किया था अगले 10 साल तक कोई भी अगर अपना स्टेक सेल करती है तो सबसे पहले Amazon से कुछा जाएगा क्योंकि वो सिमलर बिजनस में है दोना Amazon और फ्यूचर तो सबसे पहले Amazon से उसकी एडवाईस लिया जाएगा उसके बाद ही वो किसी को स्टेक सेल कर सकते हैं अधराई जो फर्स्ट प्रियोर्टी है वो Amazon की होगी उसे टेक ओवर करने की और यह जो एप्लिकेबल था एजपर फ्यूचर ग्रूप यह तीन साल बाद एग्रिमेंट जो है एप्लिकेबल होना था दस साल के लिए बट तीन साल के बाद एप्लिकेबल होना था जानि जो डी इसलिए जो है कोट में केस भी चल रहा है और सिंगापूर कोट में इंटरनेशनल कोट है उसके अंदर भी चल रहा है तो अभी देखते हैं कि यह किस टाइप से चीजे निकल के सामने आती है तो अभी आप देखेंगे कि फ्यूचर गुरूप का जो रिटेल का शेर है वो क 52 वीक हाई जो है इसका 382 के आसपास है और 52 वीक लो 60 के आसपास है अल्मोस 60 अपने इस बिल्कुल नियरवा ही काम कर रहा है यह मार्केट कैप जो है 4316 क्रोड की आसपास कि इसकी मार्केट कैप है इसके जो रिजल्ट्स है वो आपको बता लेता हूँ एक चेकलिस्ट है इसको इन्वेस्ट करने से पहले तो रेड़ फ्लेक्स हैं आप देखेंगे तू मच पर मॉटर होल्डिंग प्लजट मॉडरेट रिस्क 2.42 परसेंट मॉडरेट रिस्क है इसके अंदर अगर पैटरन को देखेंगे तो जैसे मैंने बताया स्मॉल कैप कंपनी अब स्मॉल कैप कंपनी बन चुकी है यह तो 4317 क्रोड का इनका मार्केट कैप है ROC रिटर्न उन कैपिटल उन्टाइट 10.9 है तो कुछ भी इसके अंदर इंप्रेसिव आपको नजन नहीं आएगा आप देखेंगे 200 डी में से शेर लगातार ही नीचे काम कर रहा है कोई बुलिश मोड में नहीं है कुछ भी इंप्रूमेंट के चांसी इसके अंदर नहीं लग रहे हैं अब क्वाटर तो क्वाटर अ किसी भी कंपनी के लिए मैटर करते हैं पांच परसेंट से रिडियूस होके माइनस में चले गए जो कि माइनस ग्यारा कोविड नाइंटीन में जैसे मैंने बताया था है कि सचुशन बहुत जारा खराब होगी था इसलिए इनको इमिडेटली वह चीजे करनी पड़ी है जो माइनस में फिर 562 अब 692 क्रोड हो गया नेस्ट क्वाटर का इससे भी ज्यादा लोस होने के चांसी जहें लोस क्यों हो रहा है क्योंकि इंटरस्ट वाइडन क्वाटर टो क्वाटर ज्यादा होती जारी आप देखिए आपर 231 थी 278 देन 362 तो जो पहले ही माइनस में प्र जो है कंपेर करते हो मार्च 2019 को बीस से कंपेर करते हो तो अपरेटिंग जो मार्जन से 5 परसेंट से 11 परसेंट के आसपास हुए बट जो प्रॉफिट है वो 727 क्रोड जो हुआ करता है वो सिरफ 12 क्रोड के आसपास करें गया अगर फुल येर का आप इसका देखेंगे पहल मार्च परसेंट से 11 परसेंट हुए है बट इंटरस्ट वर्डं जो है आप देखेंगे 228 से बढ़के 1026 हो गया है तो जितना भी प्रॉफिट हो रहा था वो सारा का सारा इंटरस्ट में चला गया है तो जो 723 का क्रोड का प्रॉफिट होना चाहिए था वो 14 क्रोड में रह यह जारी है क्योंकि इंट्रस्ट पे नहीं कर पा रहे हैं यह लोग पुरी तरह से रिजर्ब जो थे 3746 क्रोड से 396 के हो गए हैं एसेट्स जो हैं 10,587 से बढ़के 20,404 हो गए हैं तो कुछ भी 302 परसेंट से 4.39 परसेंट रह गया है डियाई का 5.08 परसेंट से अलमुस्स सेम ही है 6.46 के आसपास है वट आप एक कीज़ नोट करेंगे जो जनरल पब्ली के इसके पास होल्डिंग बढ़ती जा रही है यह जो डील हुया है रिलाइंस और फ्यूचर ग्रूप की इसे CCI से अप्रूबल मिल गई है CCI अप्रूप फ्यूचर ग्रूप और रिलाइंस रिटेल डील इवन देखिए सेट बैक फार एमजोन जो एमजोन का जो केस चल रहा है सिंगापूर कोर्ट इंटरनेशनल बड़ उसके बाब जुद भी CCI ने इस डील को अप्रूबल दे दिया है फ्यूचर ग्रूप की और रिलाइंस रिटेल की जो डील है उसको अप्रूबल दे दिया रिलाइंस रिटेल विल नाओ हैव एक्सेस टू क्लोज टू एटीन हंडर स्टोर अक्रोस फ्यूचर ग्रूप विक्स बजार एपबी इजी डे सेंटल फुठाल फॉर्मेट्स जितने भी है अक्रोस फॉर्ट्टी सिटीज में है तो इससे रिलाइंस रिटेल को तो प्रॉ इडिशन चल रहा है इनकी एक्सेस बहुत ज्यादा हो जाएगी और यह एमजोन फ्लिप कार्ट वगरा सबको इजली कम्पीट कर सकते हैं अब आप देखिए यह है जो डेट चार दिसमबर के आसपास की है सेबी कोस्टेंस बीस सी ओन इट्स नोट फार फ्यूचर डिल से लेटर्स भेजए हैं कि चार केस पेंडिंग है बट आपने उनको रेगलेटरी आस्क हाव डील वाज क्लियर डिस्पाइट फॉर अन्रिजोल कंप्लेंट्स की रिलाइंस और फ्यूचर डील को कैसे आपने गोएड कर दिया है जबकि चार कंप्लेंट्स पड़ी हुई है इनक्लूडिंग वनवाई एमजोन डॉट कॉम तो यह चार तारीक की एक लैटर गया है से बी की तरफ से बीस्ट को कि आपने यह चार कंप्लेंट्स जब पेंडिंग पड़े हुई है तब भी आपने लाइंस और फ्यूचर की जो डील है उसको कैसे गोएड कर दिया है क्य इसमें कुछ भी नहीं मिलेगा तो एमजोन ने क्लियर यह चीजे लिखी है कि एक्षेंजिज़ को कि यह जो है जनल पबलिक को फूल बनाने वाली बात है इससे किसी को कुछ फाइदा नहीं होगा शेर ओल्डर को सिरफ जो फाइदा होगा एमजोन को होगा या फिर फूच Shareholders को क्या मिलेगा उसमें हम एक बाट discuss कर लेते हैं, जो swap ratio निकल कर आई है वो क्या चीज है इस swap ratio में जो future enterprises will issue, 9 shares for each, for every 10 shares in future consumer इसका मतलब यह है कि जिसके पास 10 share future consumer के हैं, उसको no share reliance enterprises के मिलेंगे इसमें क्या है कि जितनी भी ये companies हैं, आपको बता रिता हूँ future consumer, future lifestyle, future retail, future supply chain, future market network यह पांच companies है, 12345, यह सारी की सारे जो भी इसके अंदर shares है, अभी जो trade हो रहे हैं market में उन सब को reliance का कोई भी share नहीं मिलेगा, जो पहले चलता था कि शायद reliance के साथ ये मर्ज हो रहे हैं तो reliance के कुछ share मिलेंगे, और share holders को अच्छा फाइदा हो जाएगा, उसका reliance retail के मिल जाएंगे ऐसा कुछ भी नहीं है, इस व्याइप रेशों में जो भी shares मिलेंगे वो agreement के according, जो future share future enterprises की मिलेंगे जिनके पास 10 share है future lifestyle fashion के, 101 share मिलेंगे future enterprises के जिनके पास 10 share है future retail के, 131 शेर मिलेंगे जिनके पास 10 शेर हैं future supply chain के 18 शेर मिलेंगे future enterprises के जिनके पास 10 शेर है future market network के अब यहाँ पर जो दिखाए गया है कि इन सबसे यह जो premium पे deal हो रही है बने कि शेर होल्डर्स को इसको 36 से 75 परसेंट का profit है यह जो swap ratio है इससे 36 से 75 परसेंट जो है शेर होल्डर्स को profit है यहाँ देखिए future enterprises का प्राइस अभी माना गया है 20 रुपर और उस टाइम पर प्राइस था 151 था future supply chain का तो उससे जो swap ratio निकल कर आ रही है तो 75.2 के premium पे यह swap ratio बनती है future lifestyle 61.5% का जो swap ratio होगी जो future lifestyle के जो शेर होल्डर होंगे उनको convert किया जाएगा future enterprises में और उसके बाद जो उनको profit होगा 61.5% का profit होगा future consumer को shareholders को 58.4 का होगा future retail वालों को 50.9 का future market network को 36.4 का profit यहाँ दिखाया गया है बट यह सिरफ आँख में धूल जोकने वाली बात है ऐसा कुछ भी profit नहीं होगा ऐसा इसलिए नहीं होगा क्योंकि जो future enterprises है उसके पास अभी 49.5 क्रोड के आसपास के shares हैं जो market में trade होते हैं जो उसका market cap है उसके हिसाफ से उसके shares जो market में trade होते हैं 49.5 क्रोड के आसपास के हैं जब इन companies के shares होंगे वो convert होंगे future enterprises में इन पांच कमपनी के शेर्स जो कनवर्ट होंगे जिनके पास 10 शेर्स हैं इसके उसको फ्यूचर के मिलेंगे 151 के उसको मिलेंगे 116 शेर्स दस शेर्स के बतले 116 शेर्स मिलेंगे लाइस्टाइल के तो आप इसको जो कनवर्ट करेंगे इन सभी को तो फ्यूचर इंटरप्रा करोड के आसपास का अल्मोस्ट जो बनता है स्वैप रिशो के बाद इनके इतने शेर्स हो जाएंगे फ्यूचर इंटरपाइजिस के उसका इंपक्ट क्या होगा उसका इंपक्ट होगा कि इनकी जो EPS है वो डेलिट हो जाएगी EPS कैसे कनवर्ट होती है जो कंपनी का प्रोफ प्रोफिट करती है तो दस शेर होल्डर है तो दस रुपे सब में आ जाएंगे अब प्रोफिट तो उसका सेम ही रहेगा सो रुपे बट नंबर ऑफ अगर पार्टनर से इसके बढ़ जाएंगे जब इन सब के भी शेर्स उसके अंदर आ जाएंगे तो स्पोज करो यह पां अपने आपको एड़ेस्ट करता है तो जब एड़ेस्टमेंट होगी तो इन कंपनी फ्यूचर इंटरपाइजिस क्या जो है और भी शेर्ट डाउन चला जाएगा तो महां यह एड़ेस्टमेंट होती आपको नजर आएगी यह जो प्रीमियम दिखाए गए हैं यह कुछ भ प्राइस चाहिए आपका कितना भी डाउन आजाए बट उससे निकलना चाहिए अब फ्यूचर इंटरपाइजिस का जो प्राइस अभी चल रहा है वह 11.54 के आसपास का है हाई देखेंगे तो फिप्टी टॉन्टी सिक्पाइट जिदों का लोग नाया कंपनी की जो मार्कि इंको खूते थे ज्यूचरह विजनस त प्राइस दिद्शेन से रहरे हैं उनको प्राफिता हो रहा है कुछ आगरिमेंट्स ऐसे होंगे जो फ्यूचर इंटर नेस जो है क्योंकि future enterprises जो है इनका management हो सकता है कि इनके पास आ जाए जो भी retail stores है इनको agreement मिल जाए बट इन से बहुत ही कम profits future enterprises को होने बाला है तो future जो है future group का अच्छा नहीं है तो मेरे हिसाब से इसके अंदर चाहे share price आपको अभी मैं ग्राफ पर दिखाता हूं जिरोदा का चार्ट आई कि आपको बड़ा ही ऐसा लगेगा जैसे डाउन आ गया है और यह भी बढ़ जाएगा सो हो जाएगा 200 हो जाएगा ऐसा इसके अंदर कुछ भी नहीं होने वाला है यह सिर्फ operators का गेम है जैसी कोई न्यूज आती है उसको चलाते हैं बिल्कुल अपने low के आसपास काम कर रह चाहिए swap ratio कुछ भी नहीं है अगर आपको बाद में जब future enterprises के share trade करेंगे उस टाइम पर आपको देख लेना चाहिए अगर उसकी business अच्छा चल रहा है future enterprises का उस टाइम पर आप उसे ले सकते हैं बट अभी swap ratio के चक्कर में इस share में बिल्कुल मत फसी है कि share जो है अपने 52 वी मिल रहा है जानी सिर्फ 10% पर मिल रहा है 90% discount पर मिल रहा है तो इसके अंदर आपको बिल्कुल नहीं फसना चाहिए आपको इससे निकलना चाहिए और मेरी advice जाहिए इससे अच्छे अच्छे shares है उसमें जाहिए इसमें कोई technicals नहीं है कोई future नहीं है कोई fundamentals नहीं है इस company के अगर आपको इसके अंदर invest करना है तो जब यह पूरा dispute खतम हो जाए इरलाइंस का Amazon का future group का उसके बाद एक entity बन जाए future enterprises उसके बाद उसकी growth आप देख लीजिए अगर आपको लगता उसके अंदर growth है उसके अंदर अच्छे business है fundamental change हो रहे है debt reduce हो रही है contracts आ रहे हैं उनके पास तो उसके बाद आप पैसा लगा सकते हैं इस अच्छी अच्छी company मार्केट में उनमें पैसा लगाई है इसके अंदर अभी dispute से दूर रही है मेरी advice आपको यही है बाकि आप अपने financial advisor से का advice ले लीजिए better advice लीजिए क्योंकि पैसा जो होता है बड़ी मुश्किल से कमा आपको निकलना चाहिए और अच्छी company में पैसा लगाना चाहिए थैंक्यू धन्यबाद कर दो